नमस्कार, हेलो एवरीवन। UPPCS 2024 का पेपर आने वाला है और इस वीडियो में हम देखते हैं UPPCS ka syllabus क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है इसका, आयोग का लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न क्या चल रहा है, जो यूपीपीएससी कमीशन है आयोग, उसका क्या लेटेस्ट ट्रेंड है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि एग्जाम डेट कब है। चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है तुषार मेहरा और आप देख रहे हैं GS Chakravyuh. सबसे पहले हम लोग प्री एग्जाम की बात करते हैं और इस वीडियो में आपको मैं प्री एग्जाम का ही पैटर्न बताता हूँ, प्री एग्जाम का ही सिलेबस। मेंस का सिलेबस जो है मैं आपको एक दूसरी वीडियो बना दूंगा। तो अगर हम प्री एग्जाम की बात करें तो इसमें आपके दो पेपर होंगे। कितने? दो पेपर हैं। कौन कौन से हैं? एक है आपका जीएस पेपर वन और एक है आपका GS paper two. GS paper one क्या है, इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं? सामान्य अध्ययन वन और सामान्य अध्ययन दूसरा। तो जो जीएस पेपर वन है इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं आपके? इसमें आपके वही नॉर्मल सब्जेक्ट्स हैं, आपका हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी, फिर इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, साइंस, ये सारे जो नॉर्मल पेपर्स होते हैं ये आपके जीएस वन में। जीएस टू में आपके कौन से पेपर्स हैं? जीएस टू को पेपर को सी सैट भी बोला जाता है। जैसे यूपीएससी में प्री में दूसरा पेपर सी सैट है, ऐसे ही यूपीपीसीएस के प्री में भी दूसरा पेपर सी सैट है। इसमें क्या है, इसमें थोड़ी सी मैथ्स आएगी, थोड़ी सी रीजनिंग होगी, थोड़ी सी हिंदी पूछ लेंगे, थोड़ी सी इंग्लिश, फिर डिसीजन मेकिंग, कॉम्प्रिहेंशन, ऐसी क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, किसमें? जीएस टू में आते हैं। और ये वाला जो पेपर होता है आपका जीएस टू, वो होता है क्वालिफाइंग नेचर का, मतलब कट ऑफ में इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं। इसमें टोटल आपको तैंतीस प्रतिशत, थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाने होते हैं जीएस टू में। दोनों पेपर हो गए आपके। दोनों पेपर चेक कब होंगे? पहले आपका जीएस पेपर टू चेक होता है, ठीक, मतलब दोनों पेपर चेकिंग, दोनों पेपर की चेकिंग ऐसे है कि पहले जीएस पेपर टू को चेक करा जाता है। अगर इसमें आपके थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स आ रहे हैं तो ही जीएस पेपर वन को चेक करा जाएगा, और फिर अगर आपके थर्टी थ्री परसेंट आ रहे हैं तो जीएस पेपर वन चेक होगा। जीएस पेपर वन चेक होगा, उसमें अगर कट ऑफ क्लियर होगा तो फिर आप किसमें जाएंगे? मेंस में जाएंगे। अब हम बात समझते हैं कि इसका पैटर्न किस हिसाब से होता है। देखिए दोनों एग्जाम आपके एक ही दिन होंगे, दोनों एग्जाम एक ही दिन होंगे। ये वाला होता है आपका साढ़े नौ से, आपका साढ़े नौ से होता है ये साढ़े ग्यारह तक। जीएस टू कब होता है? ये होता है आपका ढाई से लेके, आपका ढाई से लेके ये होता है साढ़े चार तक। ठीक है, दोनों दो घंटे के पेपर हैं। दोनों कितने घंटे के? दो घंटे के। अब बीच में आपको, आप देख रहे होंगे साढ़े ग्यारह से ढाई बजे तक आपको तीन घंटे का गैप मिल जा रहा है। ये इसलिए होता है कि कुछ लोग बहुत दूर से आए होते हैं, अपना चाय पानी कर लिया, नाश्ता कर लिया, कुछ लोग को तंबाकू सेवन करना है, कभी उनका दिमाग चलता है तो उन्होंने तंबाकू खा लिया, तो बीच में ये टाइम मिलता है। अब इसमें अगर हम बात करें, ये वाला जो आपका जी एस वन पेपर होगा आपका, ये कितने नंबर इसका है? ये है आपका दो सौ मार्क्स का। जी एस टू भी आपका दो सौ मार्क्स का है, ठीक है। लेकिन अब डिफरेंस क्या है, यहाँ पर आपके क्वेश्चन कितने आ रहे हैं? यहाँ पे आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन, जी एस टू में आपके सौ क्वेश्चन है सिर्फ।
अब यहाँ का तो आप तिगड़म बैठा लेंगे जीएस टू का कि सौ क्वेश्चन है दो सौ नंबर के, एक क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का हो गया, दो मार्क्स का हो गया, मतलब सौ इंटू दो बना दो सौ, तभी दो सौ मार्क्स बने। सौ क्वेश्चन है और दो सौ मार्क्स का पेपर हो रहा है। यहाँ पे तिगड़म लोग को बैठाने में दिक्कत होती है। यहाँ पे क्या होता है, डेढ़ सौ क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन की वैल्यू कितनी है, तो इसको क्या करा जाता है, एक क्वेश्चन की वैल्यू होती है चार बाय तीन, फोर बाय थ्री। जब आप इसको काटेंगे तीन से तो ये बना आपका पचास, और फिफ्टी इंटू फोर, पचास इंटू चार, ये बना आपके दो सौ। अब ये बनता है जाके दो सौ मार्क्स, ठीक है। तो एक क्वेश्चन की वैल्यू कितनी है, फोर बाय थ्री, चार बटे तीन है। तो ये तो था आपका G S one, G S two एक ही दिन में हो रहे हैं, दोनों दो सौ मार्क्स के पेपर हैं। जी एस टू क्या है आपका, वो क्वालिफाइंग नेचर का है। अब आगे सिलेबस देख ले रहे हैं हम लोग, जी एस वन का क्या है, जो पहला आपको दे रखा है current events of national and international importance, ये है आपका करंट अफेयर्स, ये करंट अफेयर्स है, ठीक। पहला ही टॉपिक करंट अफेयर्स, हिंदी वाले घबराए ना, उनके लिए भी लिखा हुआ है राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटनाएं, ठीक। तो ये करंट अफेयर्स है आपका, बहुत क्वेश्चंस आते हैं। आगे देखते हैं आगे क्या बोला जा रहा है, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, मतलब Indian history, Indian national movement है, ठीक। फिर आपका इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी बोला गया है, भारत एवं विश्व का भूगोल। फिर भारतीय राजनीति एवं शासन, ये है एक topic, Indian polity and governance. फिर आपका इकोनॉमी हो गया, फिर आपका एनवायरनमेंट है, ठीक। फिर आपका साइंस हो गया, जनरल साइंस। पर इंग्लिश में भी देख ले रहे कौन कौन से हैं आपका। पहला तो करंट इवेंट्स हो गया, मतलब करंट अफेयर्स। दूसरा टॉपिक आपका क्या है, वो है आपका इंडियन हिस्ट्री, दूसरे टॉपिक की बात करें। तीसरा हो गया इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी। फिर हो गया आपका इंडियन पॉलिटी और गवर्नेंस। फिर पांचवा हो गया इकोनॉमी, एनवायरनमेंट और जनरल साइंस। तो ये है आपका प्री का सिलेबस जीएस पेपर वन का, ठीक। जीएस पेपर टू का सिलेबस के बारे में बाद में बात कर लेंगे, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। वो आखिरी में अगर आप आखिर जब एग्जाम होने वाला होगा, एग्जाम के एक महीने पहले भी अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे तो वो आपका पेपर आसानी से तैंतीस प्रतिशत आपका क्वालिफाई, तैंतीस क्या पचास प्रतिशत मार्क्स आप ले आओगे, मतलब दो सौ में सौ नंबर आराम से लाए जा सकते हैं। अगर बस एक महीने एग्जाम के एक महीने पहले थोड़ी सी मेहनत कर लो, एक एक घंटा डेली दे दो तो आराम से आ जाता है। ये आपका जी एस वन और जी एस टू सिलेबस मैंने आपको बता दिया, एग्जाम पैटर्न बता दिया प्री का। अब देखिए एग्जाम डेट कब है, एग्जाम डेट की अगर हम लोग बात करते हैं तो एग्जाम डेट अभी तक आई नहीं है, लेकिन मार्केट में अफवाह ये चल रही है कि इस बार जो प्री का एग्जाम है वो कब होगा, चौबीस मार्च को होगा। अभी तक देखिए कोई ऑफिशियल कैलेंडर नहीं आया है, आयोग का कोई ऑफिशियल कैलेंडर तो अभी तक आया नहीं है, तो हम लोग ये अफवाह को एकदम सच नहीं मान सकते हैं कि कब है एग्जाम डेट। वैसे एग्जाम कब होता है, मई में होता है। जब ऑफिशियल कैलेंडर आ जाए तभी एग्जाम डेट मानिएगा। तब तक क्या करना है, आप लोग अभी जो अपनी तैयारी है वो मेन से प्री की तरफ स्विच कर दीजिए, मतलब प्री के हिसाब से ही पढ़िए, प्रारंभिक परीक्षा के हिसाब से ही पढ़िए, क्योंकि वही जरूरी है। हो सकता है कि चौबीस मार्च को हो जाए तो आप लोग उसके लिए भी, भी प्रिपेयर रहिएगा, मई में होता है तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहिए, यही आप लोग को करना है।
अब रही बात इसका कि स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, कैसे इसका कट ऑफ निकाले, तो उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बना दी है जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक दे दूंगा। साथ ही साथ में मैं पॉलिटी के दो लेक्चर भी करा चुका हूँ इसी चैनल पे। इसके बारे में Preamble प्रस्तावना का एक लेक्चर हो गया, दूसरा है Union and its Territory, संघ और उसका क्षेत्र, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग वो वीडियोस भी चेक कर सकते हैं। यहीं पे मैं वीडियो भी खत्म करता हूँ। वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब, दोस्तों को भी शेयर करिए। नमस्कार।